नमस्कार मैं सिद्प्रविस्टो कर्मा मैं आजाई हूँ एक चिकेन का खास रेसिपी लेकर जो खाने में बहुत ज़दा स्वादिस्ट बनती है और बनाने में भी बहुत इजी है और मेरे किये कितना सुंदर बनकर रेडी हो जाएगी और देखे मेरे पास 500 ग्राम चिकेन है मैं अच्छी तरह से धो कर रखती हूँ इसमें मैं हल्दी नमक डाल दे रही हूँ और इसे मैं तीन चम्मच फ्रेज दही डाल दूँगी घर का यह दही है तीन चमत में फ्रेस दही डाल दे रही हूँ और इसको फिर दही डाल कर नमक खल दी और दही डाल कर मैरिनेट करके मैं आदा खंटा के लिए धक कर रख दूँगी एक खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है देखिए आदा खंटा के बाद मैं चिकन लेकर आई हूँ और इसको मैं करहाई में डाल दूँगी सब्सक्राइब कốc्राइब खंटो में ठीका ने करे और आद सब्सक्राइब करने में डाल दूड़ाई है और देखिए प्याज है थोड़ा बारा प्याज कटा हुआ है थोड़ा छोटा प्याज कटा हुआ है और इसको में डालूंगी इसमें थोड़ा टमाटर है और इसमें प्याज का मातरा थोड़ा ज़्यादा ही लगता है लहसुन है कुचा हुआ लहसुन है अद्रक है का पाउडर है देखिए तेल मैं उपर से मैं डाल दे रही हूं इसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से मैं चला कर लोग मीडियम फ्लेम में रख दूंगी सीम आज करके मैं इसको थोड़ा आदास मिनट के लिए मैं छोड़ दे रही हूं ताकि जो भी बचा को है वो भी चिकन कूप हो जागया इसे ही चिकन बहुत नरम हो गया खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है हारा मिर्ची का प्यांच का इसका जो सेन डाता है ज़्यादा नहीं बहुत आधा चमच वी जानी मसाला मैं इसमें डाल दे रही हूँ इसको बैज चला दो रही हूँ अब मैं इसको सीम आज कवर के मैं दस मिनट के लिए मैं छोड़ दूंगा देखिए दस मिनट के बाद इतना सुन्दर तेल बहार आ गया है मसाला से तेल निकल गया है और यह कराई में पूरा सट गया है पूरा पानी भी सोख लेया है अब मैं कराई से पूरा निकाल ले रही हूँ इसमें उपर से मैं थोड़ा धनिया बत्ता एड कर दे रही हूँ और चीकेन मेरा बन कर रेडी हो गई है एक खाने में बहुत जद़ टेस्टी लगती है और इसका खुसबू भी बहुत अच्छी निकलती है पूरा फ्राई चीकेन रहता है इसको आप लोग भात के साथ खाईए पराठा रोती के साथ खाईए पुलाव के साथ खाईए किसी भ ज्यादा मसाला भी नहीं पड़ता है, थोड़ा कम मसाला में हिто हो जाता है, और देखे मैं थोड़ा ग्रेeko भी बिजा अध़ी हूँ, तो तो थोड़ा पानी डालकर मैं इसको ग्रेवी बना दे रही हूँ प्रेंज आप लोगों कैसी लग रही है मेरा वीडियो प्लीज लाइक पमेंट सेयर कर दीजेगा आप वीडियो अच्छी लग रही है तो थोड़ा सस्क्राइब करके मुझे उस साइट करिए देखिए कितना सुन्दर कलर भी आ गई है आप खाने में बहुत ही ज़्यादा ट परणनावन फयादा पी आप टेमियो आ गो जायओ आ ऑग विया जा झायओ कर दोड़ कर दोड़ा गो वाल